नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel kuwal Education में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग वैकेंसी है 2023 की, बहुत बड़ी वैकेंसी है SSC mts की, उसी के बारे में बात करने वाले हैं। कितने पदों पे ये वैकेंसी आएगी, क्या इसकी एज लिमिट रखी जाएगी, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, इसके अलावा क्या इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है, कंप्लीट वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो जैसा आपको दिख रहा होगा, जैसा आपको दिख रहा होगा कि SSC mts 2023 की वैकेंसी है, जो 2023 की वैकेंसी है उसकी अगर मैं बात करूं तो ये जो वैकेंसी है वो 10,000 से ज़्यादा पदों पे आने वाली है। 10,000 से ज़्यादा पदों पे आने वाली है। आप सभी को पता है एसएससी पहले फॉर्म में चल रही है। एसएससी ने एसएससी जीडी के जो पद थे उसको भी डबल किया। इसी के साथ में सीजीएल की वैकेंसी भी काफ़ी बड़ी वैकेंसी है और सीएचएसएल के भी फॉर्म भर रहे हैं। तो हो सकता है कि ये वैकेंसी भी उन वैकेंसीज की जैसे एक बड़ी उसमें आए, जैसे 10,000 प्लस पद इसमें हो सकते हैं। ठीक है, आगे अपन बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो होगा इसका रिटन एग्जाम। ठीक है, paper first and paper second के आधार पे आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा। इसके अलावा हम बात करें SSC mts multi task staff की ये वैकेंसी होगी। अगर मैं बात करूं कि कुछ ऐसे कहते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे कहते हैं कि सर इसमें काम क्या करना होगा, तो आपको मेनली काम करना होता है, जैसे आप कोई आ, कोई अधिकारी है तो उसके अंडर लगा दिया जाएगा कि उनकी जो फाइलें हैं उनको रख रखाव करने का, एक ऑफिस से एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस में फाइलें भेजने का कार्य, ये सब मेन आपका कार्य रहता है मल्टी टास्क स्टाफ का। ठीक है, इसकी अगर मैं बात करूं सैलरी की, इसकी सैलरी 5200 से 2200 प्लस जीपी 1800 इसका क्या रहने वाला है, सैलरी देने वाली है। आगे हम बात कर लेते हैं इसकी एज लिमिट की। तो जो इसकी एज लिमिट रखी गई है SSC mts के लिए वो मिनिमम रखी गई है 18 ईयर। ठीक है, 18 वर्ष से लेके 25 वर्ष तक के जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या कर सकते हैं, इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा इसकी जो आयु में छूट है वो क्या है, आपकी कैटेगरीज के हिसाब से जैसे जैसे आपको मिलता है वैसे वैसे आपको अपनी आयु में छूट भी मिलने वाली है। आगे अपन बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, जनरल ओबीसी के लिए आर एस सौ रुपये का आपको चालान पे करना होगा। S C S T female categories के लिए आपको नील मतलब ज़ीरो रुपये पे करने हैं, आपको कोई भी पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, पेमेंट मोड जो रहने वाला है वो ऑनलाइन रहने वाला है। ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से आप क्या कर सकते हैं, अपना ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। जो जनरल और ओबीसी के कैटेगरीज के लोग हैं वो सौ रुपये का चालान करेंगे वो वाले।
बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें कुछ ज़्यादा मांगी नहीं गई है। मल्टीटास्क स्टाफ में जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है 10वीं पास, मतलब आप 10वीं पास होने चाहिए, चाहे आप कोई सी भी बोर्ड से हो, ठीक है। आप 10वीं पास हो, कोई सी बोर्ड से हो, इसके अलावा आप ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में हो तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, पर मिनिमम कम से कम आप क्या होने चाहिए, 10वीं पास होने चाहिए। आगे बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट की। इंपॉर्टेंट डेट की अगर मैं बात करूं तो इसके जो फॉर्म है, इसकी जो वैकेंसी है वो मार्च 2023 में आने की संभावना है। मार्च 2023 में आने की संभावना है और हो सकता है कि ये इससे पहले भी ये वैकेंसी 2023 के जनवरी में भी आ जाए, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, अगर मार्च 2023 में आएगी तो अप्रैल 2023 तक क्या रहेगी इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। एक महीने का लगभग आपको समय मिलता है इसका फॉर्म प्रिंट करने में। आगे हम बात कर लेते हैं how to apply for SSC MTS, how to apply for SSC MTS requirement 2023, मतलब आप इसका आवेदन कैसे कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, अगर आपके पास आपने पहले कोई भरा हुआ है फॉर्म एसएससी का तो आपके पास में रजिस्ट्रेशन नंबर और इसके अलावा पासवर्ड होगा। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड नहीं है तो आप सबसे पहले एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है S S C dot N I C dot C O dot in, वहाँ पे जाना, आपको आपका रजिस्ट्रेशन करना है, जो बेसिक डिटेल्स मांग रहा है वो आपको फिल करनी है। इसके बाद में आपको लॉगिन करना है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका ही पासवर्ड है वो लॉगिन करना है उस पेज पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करते ही इसमें जो वैकेंसी है उस पर वैकेंसी का पहला जो पेज आएगा उस पर जो एमटीएस की वैकेंसी उस पर एक अप्लाई का लिंक आ जाएगा। उस अप्लाई वाले लिंक पे क्लिक करके आप उसका फॉर्म भर सकते हैं। बाकी जैसे ही वैकेंसी आएगी इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, आपको वहाँ पे फॉर्म भरने का प्रोसेस और इसकी जो कितनी वैकेंसी उसके बारे में भी एक और वीडियो मिल जाएगा जब इसकी वैकेंसी आएगी। I hope आपको ये जानकारियाँ अच्छी लगी है। जानकारियाँ अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इससे क्या होगा कि इसी प्रकार की और भी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी दोस्तों। Thank you so much guys, thank you.